Hi, myself Harish A Tiwari, और इस बार वीडियो लेट अपलोड करने के लिए आप सभी से माफ़ी चाहता हूँ, क्योंकि पिछले तीन महीने में आप लोगों ने जितना मुझे सपोर्ट किया है, प्यार दिया है, उसका नतीजा ये हुआ है कि हम आपके लिए लेके आ रहे हैं एक स्टैंडupcomedy शो जिसका नाम है कॉमेडी स्टूडियो। इस शो को होस्ट कर रहे हैं आपके अपने फेवरेट कॉमेडियन बलराज सियाल। इसमें आपको इंडिया के नए कॉमेडियंस के साथ साथ कुछ आपके फेवरेट कॉमेडियंस भी दिखाई देंगे, जैसे कि सिद्धार्थ सागर, अली असगर, राजीव ठाकुर जी। तो इस शो को देखने के लिए आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए शेमारू कॉमेडी चैनल, तो जब ये शो आए आपको पता चल जाएगा। और जिन्होंने मेरा चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, और साथ ही ना भूले मुझे फॉलो करना Instagram और facebook पे, इसकी आईडी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो, शुरू करते हैं। तो हुआ ये कि जब मैं अभी अभी चंडीगढ़ से मुंबई आ रहा था, तो जब भी मैं फ़्लाइट में होता हूँ ना, मैं दो चीज़ें देखता हूँ। एक तो खिड़की के बाहर के बादल, और ये देखते हुए मुझे जाकिर भाई की याद आती है कि हम्म बादल अच्छे हैं भैया। और दूसरी चीज़ कि पैसेंजर से AIR HOSTESS कैसे बिहेव कर रहे हैं, मतलब बड़े अच्छे से बिहेव करते हैं कि या या सर, हाँ टी कॉफ़ी, या एक्सक्यूज़ मी सर, या बी केयरफुल सर, या ओके। मतलब मैं सोचता हूँ ना कि अगर मेरे मोहल्ले की लड़कियां भी ऐसी बिहेव करने लग जाए air hostess type, normal life में, वो गुस्से में भी है तब भी ऐसे ही हंस के प्यार से बात कर रही, तो मेरे मोहल्ले की रंजीता कैसे करेगी क्या हाँ एक्सक्यूज मी भाभी, या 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 भाभी अपने गहने निकाल के रख लेंगी क्या, हाँ मुझे जलन हो रही है, या thank you भाभी, हाँ या सेम टू you, आपके मुंह पे कीड़े पड़े, या हाँ बुआ, ओहो हो साड़ी कितने की ली, बीस हजार, ओ नाइस नाइस नाइस, रुमाल से पोंछ दूँ, आपके माथे पे कुछ लिखा है, हाँ या या क्या लिखा है, हाँ, कुछ नहीं, वो कैपिटल वाला सी लिखा है, ये अपने यहाँ दस में मिल जाती है। हाँ इनके यहाँ मेहमान आई मौसी से, हाँ मौसी, हाँ आपकी गोदी में थूक लूँ प्लीज थोड़ा सा, नहीं तो नॉर्मल वाला ऐसे ही, नहीं मुंह पे थूक लूँ प्लीज, अच्छा चलो कोई बात नहीं, तो सैंडल बाहर उतार के आइए ना, हमारा टाइल्स खराब हो रहा है। मतलब नॉर्मल मंदिर में भी खड़ी है, भगवान से पूछ रही है, या भगवान प्रसाद में क्या लेंगे, या फ्रूट या स्वीट, हम्म नहीं अच्छा कोकोनट। ओ, मंदिर के लाइन में लोग लगे हैं, उनके पास जाके सुनिए आप भगवान के सामने खड़े हैं, प्लीज अपने मोबाइल को मनमोहन मोड में रख लीजिए। ये तालाब में भी डूब के तैर रही है, तो मछलियों से कह रही है एक्सक्यूज मी या बी केयरफुल। सामने से मगरमच्छ आ रहा है, कहता मैडम साफ पानी मिलेगा, मछलियां दिखाई नहीं देती।
मेरे सपने में एक दिन आया कि मेरी गर्लफ्रेंड AIR HOSTESS बन गई है। तो सुबह से तो बहुत अच्छे से बिहेव करी कि हरीश हाँ चाय लेगा, कॉफ़ी हाँ, लंच में क्या, अच्छा डिनर में क्या खाएगा, ओके। दिन में सब ठीक था, रात में जैसे ही मैं सो रहा हूँ दो बजे आके पूछ रही हरीश एक कुत्ते कुछ चाहिए? अभी सोते हुए आदमी को क्या चाहिए? तभी मेरे को लगा ना मेरे पेट में कुछ बंधा हुआ है एकदम टाइट सा। उठ के देखा तो पूरे बेल्ट के समेत सीट बेल्ट बंधा हुआ था। मैं बोला ये क्या है? कहती बाहर मौसम खराब है ना, it's so dangerous you know. तो हुआ ये कि जब मैं आ रहा था फ्लाइट से, मेरे बगल में एक आंटी बैठी थी, मैं बीच में और इधर कोई बंदा बैठा था। तो अब AIR HOSTESS लेके आई मिल सबका, वो थी नॉर्थ इंडिया से, उसको हिंदी बिल्कुल नहीं आती थी। तो उन्होंने मुझसे पूछा या मिस्टर हरीश वेज और नॉन वेज? मैं बोला वेज, मेरे को निकाल के दी। अब बगल में आंटी थी, AIR HOSTESS ने उनसे कुछ बोला भी नहीं था, आंटी कहती नॉन वेज। अब वो समझाने लग गई AIR HOSTESS आंटी को कि देखिए मैडम, पूरा इंग्लिश में समझा रही। मेरे को लगा आंटी को इंग्लिश समझ में आएगा, क्योंकि जैसा एटीट्यूड था आंटी का सुबह से कि हम्म हम्म भैया, मेरे से तो बात ही नहीं करी। मैं भी बोला मैं भी नहीं करूंगा, अपना खाने लग गया। तो AIR HOSTESS आंटी को समझा रही पूरे इंग्लिश में कि देखिए आपका जो टिकट है उसमें मील इंक्लूड नहीं है, आपने शायद सेलेक्ट नहीं किया था, तो आप जो सामने मेनू कार्ड रखा है उससे अलग से ऑर्डर कर लीजिए। ये बोल के वो चली गई। अब आंटी बैठी है, अब मैं खा रहा हूँ। दस मिनट बाद AIR HOSTESS आई, उसको देख के आंटी कहती excuse me where is my meal? Air hostess फिर से इंग्लिश में, मैंने आपको समझाया तो था कि ऐसा ऐसा है, आपने इंक्लूड नहीं है मील में, ठीक है, तो आप मेन्यू से ऑर्डर कर लीजिए। पाँच मिनट तक AIR HOSTESS लगातार बोली और आंटी या या हम्म हम्म ओके। अब पांच मिनट बाद आंटी ठीक है नॉनवेज भी चलेगा। वो AIR HOSTESS गई सामने वाले AIR HOSTESS के पास, प्यार से बोली बहन इसको समझा, मैं इसको बोल रही हूँ कि इसके टिकट में मील इंक्लूड नहीं है। तो वो तो बड़े प्यार से, उसका प्रोफेशन है प्यार से बोलना, लेकिन अंदर से उसका इतना दिमाग खराब था इसको समझा समझा के। मेरे को समझ में आ रहा था उसकी अंतरात्मा क्या बोल रही कि बहन देख इसको समझा दे, माँ कसम दिमाग, पांच बार समझा चुकी हूं इसको, चार साल के इतिहास में अभी तक ऐसा पैसेंजर नहीं मिला। मैं क्या यहाँ टिफिन लेके घूम रही हूँ खाने का, जो देखो मांगता रहता है, सेलेक्ट करे नहीं है। इसको समझाते एक बार भी और मांगी ना खाना, वापस जाके गोल्डन टेम्पल पे लैंड करवाऊंगी। अब बोलूंगी जितना खाना है खा, और पेट भर जाए ना तो मुंह में ठूस लेना, फ्लाइट में जाते आते मांगना मत, उसी को चबाना।
अब आंटी ने देख लिया कि वो दोनों बात कर रहे हैं, अब वो AIR HOSTESS आके फिर से इसको समझाएगी और हो जाएगी बेइज्जती। तो उन्होंने मुझसे पूछ लिया कि हाँ बेटा वो क्या बोल रही थी। मैंने उनको समझाया कि आंटी ऐसा ऐसा है, आपके टिकट में मील इंक्लूड नहीं है, आपको अलग से ऑर्डर करना पड़ेगा। अब आंटी को जैसे ही ये वाकया समझ में आया, उनका हो गया ईगो हर्ट, समझ गया कि यार बेइज्जती हो गई है, मैंने कुछ भी बोल दिया। तो उसको कवर करने के लिए <laughs> बेटा मैं करी थी, मैं आती जाती दोनों टाइम करी थी, लोग देते नहीं हैं, पैसा खा जाते हैं, भ्रष्टाचारी है मालूम, इतना देश में भ्रष्टाचार बढ़ गया है बताओ। हाँ मैं क्या, और ये बोलते बोलते मेनू कार्ड निकाला और उसमें जो खाने का रेट देखा तो उनकी हालत क्या हुई कि हाँ बेटा ऐसे तो ऐसे करते हैं बेटा, हम्म हम्म या अल्लाह बेटा बोली थी ना भ्रष्टाचार है तो मैं क्या करूंगी। जो लेटी है आंटी अभी तक नहीं उठी है। So thank you guys, that's my time, myself Harish Tiwari. देखते रहिए ढाई किलो कॉमेडी, लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.